हेलो नमस्कार हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो आज मैं आपको बताऊंगा किसी भी भाषा को ट्रांसलेट करने के लिए आप किस एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं, जैसे हिंदी का इंग्लिश में, इंग्लिश का हिंदी में, या फिर किसी भी लैंग्वेज का पूरे दुनिया में आप कन्वर्सेशन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप ऑनलाइन ही करें, इसे आप ऑफलाइन भी यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही प्रोफेशनल है और हर कोई इसको यूज़ करता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ गूगल ट्रांसलेटर की। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, यह है गूगल ट्रांसलेटर और आप इसको बड़े ही आसानी से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको सिंपली करना है, प्ले स्टोर पर जाना है और जाने के बाद आपको ऊपर सर्च करना है google translate और इस पर कर देना है क्लिक। ये जो पहला वाला है इसे आपको करना है डाउनलोड। और जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसके जो है 500 मिलियन डाउनलोडर हैं और इसकी जो रेटिंग है वो 4.5 है, जो कि सबसे बेस्ट रेटिंग कहा जाता है। ये सब जो उसके जैसा आपको दिख रहे हैं नीचे की तरफ, इन सबको मत डाउनलोड कीजिए क्योंकि ये सारे क्या है, नकली हैं। मतलब गूगल ट्रांसलेटर के नाम पे क्या है, ये सभी भी अपना जो है ट्रांसलेटर चला रहे हैं, ठीक है। तो आपको सिंपली ये वाला डाउनलोड करना है। उसके बाद इसमें आपको जाना है और जाने के बाद देखिए, जैसा कि मैंने यहाँ पे इंग्लिश टू हिंदी डाउनलोड कर रखा है, ठीक है, और इसमें मैंने कई सारे वर्डिंग को ट्रांसलेट कर रखा है। तो चलिए आइए मैं आपको चेक करके बताता हूँ कि कैसे इसको यूज़ करना है। तो हम जाएंगे सीधा गूगल पे और गूगल पे जाने के बाद हम इसमें सर्च कर लेंगे। जैसे कोई भी टॉपिक ले लेते हैं, जैसे नीचे है कई सारे न्यूज़ हैं, तो यहाँ से हम कोई इंग्लिश न्यूज़ उठा लेते हैं, ये वाला U P S C E P F O का, और उसे हम कॉपी करके वहाँ पे ट्रांसलेट करके देखेंगे। फॉर एग्जांपल मेरे को इसका एग्ज़ाम देना है और मुझे इसके बारे में नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे, तो हमें सिंपली करना है यहाँ से कॉपी। तो मैं यहाँ से कंटेंट को कॉपी करने के लिए, तो यहाँ तो क्वेश्चंस है, तो वन मिनट, ये जनरल स्टडी इकोनॉमिक्स, तो हम यहाँ से इकोनॉमिक्स से कॉपी कर लेते हैं। इकोनॉमिक्स लेके समथिंग यहाँ तक हमने कुछ कॉपी कर लिया और यहाँ से मैंने उठा लिया। अब हम सीधा जाएंगे ट्रांसलेटर में और जाने के बाद हम इसको इंग्लिश वाले साइड में क्या करेंगे, पेस्ट। और जैसे किया देखिए ये अपने आप ही हमारे सामने जो है सारा रिजल्ट आ गया। इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र, उसके बाद है आपका इंडियन पॉलिटिक्स, भारतीय राजनीति के, देखिए सबका तुरंत कन्वर्सेशन हो चुका है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कि अब मैं इसका नेट ऑफ कर देता हूँ मैं अपने फ़ोन का, और उसके बाद इस वाले पोर्शन को मैं कॉपी करूँगा, ओनली फॉर इस पोर्शन को, ठीक है। तो कॉपी कर लिया और उसके बाद आ, मैं बैक जाऊंगा और फिर बैक जाऊंगा। अब मैं इसको दोबारा ओपन करता हूँ, ठीक है। अब देखिए मेरा डाटा ऑफ है, मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और ये दोबारा कन्वर्ट हो गया ऑफलाइन, अगर मेरे फ़ोन में नेट नहीं है तो भी, ठीक है।
अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से हिंदी वाले पोर्शन को कॉपी कर लिया, ठीक है, ये वाला, और यहाँ से इसको हटा दिया और यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे हिंदी और उसके बाद मैं यहाँ पे इसे पेस्ट कर दूंगा हिंदी को। तो जैसे मैंने हिंदी को पेस्ट किया, इसने हमें इंग्लिश में लिख के दे दिया। सामान्य लेखांक सिद्धांत, औद्योगिक संबंधित और श्रम कानून, सामान्यता, मानसिक क्षमता और मात्रात्मकता उपयोगिता, ठीक है। तो उसका जो है पूरा दे दिया, general accounting, theory of industrial relation and labour law of general mental capacity and quantitative qualification. और मैं बताता हूँ आप इसको डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको कोई लैंग्वेज यूज़ करना है तो आप उसके लिए जाएंगे यहाँ पे जो हिंदी है ना, यहाँ पे एक एरो दिख रहा है, इस पर करना है क्लिक और नेट को कर लेना ऑन। अगर आप जिसको भी ऑफलाइन यूज़ करना चाहते हैं, मान लीजिए आप किसी कंट्री में जा रहे हैं, चाइना जा रहे हैं, यूरोप जा रहे हैं, तो उस भाषा को आप क्या कर सकते हैं, इसमें बड़े ही ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं जापान जाना चाहता हूँ तो जापानीज़ जो है इसमें ऑलरेडी इंक्लूड हो, तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ कनाडा। तो इसमें छियालीस एम बी क्या है, यहाँ पे आपको करना है डाउनलोड। तो जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, आपका जो है डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है, ऊपर की तरफ देख पा रहे होंगे आप, और काफ़ी तेज़ स्पीड है मेरा इसका, तो ये जल्दी ही डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। जस्ट कुछ सेकंड लगना है हमारा, और may be most of all हमारा ये हो चुका है। तो बस थोड़ा सा स्पीड लगना है क्योंकि चौंसठ एम बी का है तो थोड़ा सा तो टाइम लगेगा ही, और मैं मॉर्निंग के टाइम में बना रहा हूँ इसलिए इस समय स्पीड काफ़ी हाई होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डाउनलोड। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने डाटा को कर देंगे ऑफ। पहले हम चेक कर लेते हैं क्या हमारा कनाडा आ गया। तो जी हाँ, ऊपर हो गया टिक, तो ये हो गया डाउनलोड। मैंने कर दिया नेट को ऑफ और उसके बाद मैं करूँगा कनाडा टू हिंदी, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, किसी एक टॉपिक को कॉपी कर लेते हैं। आप यहाँ पे बोल के भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ कनाडा लैंग्वेज को और यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा मैं हिंदी को, और यहाँ पे नेट ऑन करने के बाद मैं बोलूँगा यहाँ पे नमस्ते, नमस्ते। अब नमस्ते में कनाडा में क्या बोलते हैं वो कुछ इस तरीके का दिखता है जिसे लिखते हैं। और अगर हम बात करें साउंड की तो हम इसकी आवाज़ को भी सुन सकते हैं यहाँ से।
नमस्ते।
तो आवाज़ अभी नहीं आ पा रहा है क्योंकि मैंने इसमें माइक ऑलरेडी इंक्लूड कर रखा है। तो मतलब आप किसी भी लैंग्वेज को इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर मैं इसकी बात करूं इंग्लिश में, तो english में आप यहाँ पे स्पीकिंग करेंगे तो वो आपको english में बता देगा। तो ये बहुत यूज़फुल है और मेरे फ़ोन में ये हरदम रहता है ये एप्लीकेशन और मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। तो गाइज़ ये थी आपको आज की वीडियो जो कि मैंने आप सभी से डिस्कस की। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको इस तरीके के बहुत सारे वीडियो मिलने वाले हैं। So thank you very much watching this video.